हेलो भाई, मैं हूँ सक्षम। तो आज भाई आ गए हैं अपनी Hyundai Creta लेके। एस एक्स वेरिएंट भाई आज लेके आए हैं। अभी अभी डिलीवरी हुई है भाई थोड़े टाइम पहले इस गाड़ी की, अभी भाई नंबर प्लेट भी नहीं आई है। देखेंगे भाई एस एक्स वेरिएंट एक्सटीरियर से कैसा लगता है, इंटीरियर में क्या क्या मिल जाता है, क्या क्या फीचर्स ऑफर होती है और ओवरऑल क्या पैकेज है भाई ये गाड़ी। देख लेते हैं अगर भाई फ्रंट लुक सबसे पहले तो ऐसी कुछ मिलती है भाई अपनी Hyundai Creta की फ्रंट लुक्स SX variant की। ऐसी कुछ ग्रिल देखने को मिल जाती है, बीच में Hyundai का लोगो मिलता है। नीचे अगर देख लें तो एयर पासिंग के लिए वेंट्स और भाई स्किड प्लेट मिल जाती है। देख लेते हैं अगर भाई हेडलाइट की तरफ तो ट्रायो बीम अपनी हेडलाइट मिल जाती है ऊपर से लेकर यहाँ तक भाई अपने डीआरएल के साथ। नीचे अगर देख लें भाई तो अपने को फॉग लैम्प मिलता है, टर्न इंडिकेटर मिलता है और एयर कटिंग के लिए वेंट्स देखने को मिल जाते हैं। चलते हैं फटाफट से साइड की तरफ। साइड प्रोफाइल की अगर बात करते हैं तो ऐसी कुछ भाई साइड प्रोफाइल मिल जाती है। टायर्स अगर देखते हैं भाई तो अलॉयस तो जरूर मिलते हैं लेकिन डायमंड कट नहीं मिलते। डायमंड कट अपने को यार एस एक्स ऑप्शनल में देखने को मिलते हैं, लेकिन ऐसा कोई डिजाइन मिल जाता है। ब्रेक्स की बात करें तो ऑल फोर डिस्क मिलती है, कोई भी ड्रम ब्रेक वगैरह इसमें नहीं आती है। देख लेते हैं भाई साइड प्रोफाइल पूरी तो इस तरीके की मिल जाती है। टर्न इंडिकेटर अपने को यहीं मिल जाता है, बॉडी कलर्ड ORVM के साथ, फेंडर वगैरह पे नहीं मिलता है, वो बेस वेरिएंट में भाई इसके आता है। देख लेते हैं इस तरफ तो भाई ऐसा कुछ हैंडल मिलता है, क्रोम वगैरह नहीं है, बॉडी कलर्ड है और रिक्वेस्ट सेंसर मिल जाता है। देख लेते हैं भाई चाबी, तो ऐसी कुछ इस गाड़ी की चाबी देखने को मिलती है। Hyundai का लोगो है, लॉक अनलॉक का बटन है, होल्ड करके रखने पे भाई स्टार्ट हो जाएगी और साथ में ये होल्ड करूंगा तो अपना बूट अनलॉक हो जाएगा। चलते हैं भाई पीछे की तरफ। पीछे जाने से पहले भाई अगर यहाँ पे दिखा दूं तो ये ग्रे कलर का पार्ट मिल जाता है। इधर देखते हैं भाई तो अपनी रूफ रेल्स मिल जाती है, पैनोरामिक सनरूफ के साथ ये गाड़ी आती है, शार्क फिन एंटीना देखने को मिल जाता है। आगे हैं भाई पीछे, यहाँ पे देखते हैं तो प्रॉपर भाई अपने को स्पॉइलर ये देखने को मिलता है। इधर देख लें तो भाई अपना फ्रीयर डिफॉगर और वाइपर के साथ आती है, स्टॉप लैम्प देखने को मिलती है। देख लेते हैं भाई यहाँ पर तो टेल लाइट्स कुछ इस तरीके की मिल जाती है एस एक्स की बैजिंग के साथ और क्रेटा की बैजिंग भाई वही अपना स्पेस दे देके। रिवर्स कैमरा की बात करें तो यहाँ पर दिया गया है और देख लें अगर भाई चारों ही पार्किंग सेंसर्स तो ऐसी कुछ प्लेसमेंट मिलती है। नीचे भाई अगेन सिल्वर कलर की अपनी स्किड प्लेट मिल जाती है। इस तरफ देखें तो रिवर्स लैम्प मिलती है अपने रिफ्लेक्टर के साथ। और देख लें अगर भाई एग्जॉस्ट टिप तो भाई विजिबल नहीं मिलती, नॉर्मली खड़े रहोगे तो विजिबल भाई नहीं होगी। चलते हैं भाई फटाफट से अंदर, करते हैं गाड़ी को अनलॉक, बाकी बातें करते हैं अंदर जाके। बी पिलर अपना ब्लैक किया गया है, ए पिलर भाई अपना पियानो में है और ये वाला भाई मैट में है। खोल लेते हैं भाई गाड़ी को, बात करते हैं डोर ट्रिम की तो ड्यूअल टोन में अपने को देखने को मिल जाता है बेज और ब्लैक के कॉम्बिनेशन के साथ। इस तरफ देखें तो क्रोम डोर हैंडल मिलता है। यहाँ पे देखते हैं भाई चारों ही पावर विंडो के कंट्रोल, ORVM के कंट्रोल और भाई इलेक्ट्रॉनिकली फोल्ड एंड फोल्ड हो जाते हैं इसी गाड़ी में अंदर से। यहाँ देखते हैं ग्रैब हैंडल देखने को मिलता है। इस तरफ भाई एक लीटर का बॉटल होल्डर स्पेस है और भाई साथ में एक्स्ट्रा स्पेस है, स्पीकर और ट्वीटर के साथ ये गाड़ी आती है। इंटीरियर में चलते हैं भाई, उससे पहले अगर यहाँ पे देख लें तो हाइट एडजस्ट का फीचर मिलता है, लेकिन भाई मैनुअल है, कोई भी ऑटोमेटिक इसमें हमें देखने को नहीं मिलता है। बैठते हैं भाई अंदर, अंदर बैठते हैं और यहाँ पे देख लेते हैं तो भाई अपना हेडलाइट लेवलर मिलता है, ट्रैक्शन का बटन मिलता है, इंजन स्टार्ट स्टॉप का बटन मिल जाता है। करता हूँ भाई एक बारी थोड़ी सी सीट को पीछे, गाड़ी को कर लेते हैं स्टार्ट, उसके बाद दिखाते हैं भाई कैसा लगता है इसका एक मिनट भाई, ये देखो। इंस्ट्रूमेंटल क्लस्टर भाई इस तरीके का मिल जाता है, जो अपना यार ऑप्शनल वेरिएंट आता है, उसमें भाई थोड़ा वो डिजिटल आ जाता है पूरा ही, लेकिन इस वाली में भाई अपने को एनालॉग देखने को मिलता है। राइट में स्पीडोमीटर लेफ़्ट में टैकोमीटर हीट मीटर और भाई फ्यूल गेज इधर मिल जाता है। बीच में देखें तो भाई छोटी सी एमआईडी मिलती है, लेकिन सारी इन्फॉर्मेशन दिखा देती है, जैसे कि एवरेज वगैरह और बाकी ओडोमीटर वगैरह सब कुछ जो भी हमें बेसिकली चाहिए होता है भाई। देख लेते हैं स्टेयरिंग व्हील तो इस तरीके का मिलता है डी कट मिलता है। ये भाई लेदर रैप नहीं आता, ये बाहर से करवाया हुआ है। अगर आप लोगों को भाई यहाँ पर दिखा दूँ एडजस्टमेंट तो भाई टिल्ट और टिल्ट ही मिलती है भाई, टेलीस्कोपिक इस वेरिएंट में हमें देखने को नहीं मिलती है। ओवरऑल डैशबोर्ड के डिज़ाइन की बात करें तो वही भाई ये सबने देखा ही हुआ है, ऐसा कुछ यार देखने को मिल जाता है, ड्यूअल शेड में मिलता है। अल्काजार और क्रेटा भाई बिल्कुल सेम मिलती है अंदर से, सिर्फ़ अल्काजार में भाई ये सारे जो भी पार्ट आपको बेज में या फिर कहूँ अगर आइवरी में दिख रहे हैं, उसमें भाई ऑरेंज या फिर टैन कलर जिसको हम कहते हैं उसमें देखने को मिल जाते हैं। बाकी भाई इंटीरियर से ज़्यादा फर्क नहीं मिलता। इधर अगर देख लें तो भाई क्लाइमेट कंट्रोल मिल जाता है, ऑटोमेटिक मिलता है। ये भाई अपने को अल्कजार में पियानो ब्लैक मिलता है, यहाँ पे भाई ये सारा पार्ट अपने को मैट में देखने को मिलता है। देख लेते हैं नीचे बारह वोल्ट का चार्जिंग सॉकेट है, यूएसबी है, चार्जिंग पॉइंट है और भाई वायरलेस चार्जिंग पैड इस गाड़ी में आ जाता है एसएक्स वेरिएंट में ही। देख लेते हैं अगर इधर तो भाई गियर नॉब कुछ इस तरीके का मिलता है रिवर्स गियर के साथ। और भाई यहाँ पे देखते हैं तो हैंड ब्रेक ऐसी मिलती है विदाउट क्रोम टिप भाई। ट्विन कप होल्डर मिलते हैं, आर्म रेस्ट मिलती है, स्लाइडेबल नहीं है लेकिन अच्छी खासी स्टोरेज अंदर दी गई है। बात करते हैं अगर ग्लव बॉक्स की तो भाई देख लें कूल्ड आता है तो बिल्कुल भाई कूल्ड अपने को देखने को मिल जाता है एस एक्स वेरिएंट में ही। आ जाते हैं भाई आगे, इधर देखते हैं आईआरवीएम तो अपने को मैनुअल मिलता है। इस तरफ़ वाइजर देखते हैं भाई टिकट होल्डर, यहाँ पे देख लेते हैं भाई तो दोनों ही एलईडी मिलती है भाई, लाइट्स कोई भी हेलोजन वगैरह नहीं मिलती। देख लेते हैं इधर तो सनशेड होल्डर मिलता है प्रॉपर भाई पैडिंग के साथ। यहाँ पे देखते हैं तो वैनिटी मिलती है विदाउट लाइट। और भाई इस गाड़ी में जैसा मैंने बताया पैनोरामिक सनरूफ आती है। अब देखते हैं भाई कितनी खुलती है आखिर ये पैनोरामिक सनरूफ। एक मिनट भाई, वापस से पूरी पीछे करके देखेंगे कितना स्पेस मिल रहा है भाइयों को जो शौकीन है अपने खड़े होने के। ये बस भाई इतना कुछ स्पेस मिल रहा है भाई अल्काजार में और इसमें पैनोरामिक सनरूफ है, लेकिन पर्सनली बता रहा हूँ अल्काजार में थोड़ा सा ज़्यादा स्पेस मिलता है आपको ये खुलने वाला। तो जो लोग भाई थोड़े से शौकीन है ना, दो ढाई लाख रुपए या मोटा मोटा डेढ़ लाख रुपए वो महँगी पड़ती है भाई इससे, वो ले लेना, उसमें भाई ज़्यादा आपको स्पेस मिल जाएगा। आगे चलते हैं भाई, थोड़ा सा इंटीरियर क्वालिटी की बात करते हैं। तो भाई वही अपनी टिपिकल Hyundai वाली मिलती है। फिट एंड फिनिश में भाई ऐसा कोई इशू नहीं लग रहा है। हाँ हो सकता है भाई ये टाइम के साथ ये चीज़ आवाज़ करने लग जाए हर क्रेटा की तरह, लेकिन अभी फिलहाल मैंने थोड़ी सी चलाई है, वो भाई आवाज़ नहीं कर रही है। उसकी भी वीडियो आएगी तो भाई देखना जरूर। आगे देख लेते हैं तो बोनट लाइन भाई क्लियरली विजिबल मिलती है। आगे की सीट को भाई करते हैं फटाफट से अपने अकॉर्डिंग एडजस्ट। चलता हूँ पीछे, बात करते हैं पीछे के स्पेस की भाई। चल लेते हैं अगर भाई पीछे, खोलता हूँ इसका ये गेट, खोलते हैं भाई पीछे का गेट। डोर ट्रिम की अगर बात कर लेते हैं तो अच्छा खासा हैवी देखने को मिल जाता है। गेट अच्छा खासा भाई इसमें है। इधर देख लेते हैं तो अपने को सनशेड देखने को मिल जाता है एस एक्स वेरिएंट में ही। और भाई ऐसा कुछ लगता है बंद होने के बाद। वैसे तो भाई कायदे से जो चीज़ कंपनी से फिटेड आ रही है, फैक्ट्री फिटेड आ रही है, वो लीगल है, लेकिन भाई अगर आपको ऐसे पुलिस वाले मिल जाए जो इस चीज़ पे भी चालान काटे तो भाई आप उनको रोक नहीं सकते, वो काट ही देते हैं भाई, इस चीज़ का कोई नहीं होता। वैसे कायदे से तो भाई लीगल है क्योंकि कंपनी से आ रही है, अंदर ही फिटेड आ रही है। बात करते हैं खैर आगे की, तो भाई ड्यूअल टोन में मिलता है आइवरी और ब्लैक कलर के साथ, क्रोम डोर हैंडल के साथ, स्पीकर ग्रिल, स्पीकर बल्कि भाई यहाँ पे एक लीटर का स्पेस और भाई खाली स्पेस। इंटीरियर अगर देख लें तो इस तरीके का मिल जाता है। बैठते हैं भाई फटाफट से अंदर, बंद कर देता हूँ भाई मैं गेट को। तो भाई पाँच दस की लगभग मेरी हाइट है, स्पेस में कोई भी कमी नहीं है भाई, लगभग लगभग भाई सेल्टॉस में और इसमें सेम ही स्पेस है, सेम ही प्लेटफॉर्म पे गाड़ियां बनी है। अल्कजार की अगर स्पेसिफिकली बात कर लूं तो भाई उसमें ज़्यादा स्पेस मिलता है। भाई मैं अल्कजार की बार बार आज बात क्यों कर रहा हूँ, क्योंकि अभी थोड़ी देर पहले मैंने एक अल्कजार का रिव्यू करा है, उसमें भाई मुझे पर्सनली बहुत ज़्यादा स्पेस लगा क्रेटा से। तो खैर वो एक अलग चीज़ है भाई। देख लेते हैं अगर इस तरफ आ जाते हैं सेंटर कंसोल में, तो भाई पीछे अपने को एसी वेंट्स देखने को मिल जाते हैं, चार्जिंग सॉकेट मिलता है, फोन रखने की जगह मिलती है, फ्लोर पैनल ऑलमोस्ट फ्लैट ही देखने को मिल जाता है। इंटीरियर अगर आपको दिखा दूं पीछे की तरफ से तो भाई ऐसा कुछ मिलता है। और एक और चीज़ भाई, इस गाड़ी में अपने को एम्बिएंट लाइट भी देखने को मिलती है। अभी भाई वो दिखेगी नहीं, रात के टाइम पे ज़्यादा ढंग से समझ आती है। बात करें भाई अगर हेडरेस्ट की ना, तो मेन चीज़ है भाई इसके ये पिलो जो Hyundai अपने को दे रही है भाई, ये बहुत सॉफ्ट पिलोज है, आपका सर पूरा ऐसे अंदर सिंक हो जाएगा, मतलब आपको लॉन्ग ट्रिप से तो मजा आएगा क्योंकि काफ़ी सॉफ्ट ये है भाई। देख लेते हैं वापस से हेडरेस्ट, तो चारों ही अपने को एडजस्टेबल मिल जाते हैं, बीच में भाई कोई भी हेडरेस्ट वगैरह नहीं मिलता है। इधर देखते हैं भाई आर्मरेस्ट मिलता है ट्विन कप होल्डर्स के साथ। और भाई मैं बात क्या कर रहा हूँ यार, आप लोगों को दिखाई देता हूँ। अब ये थोड़ा सा भाई अंदर को घुसा हुआ है, अभी फिलहाल भाई इस पे सीट कवर लगा हुआ है। ये वाली जो चेन है ना, ये इसमें अंदर घुसी हुई है क्योंकि भाई सिक्सटी फोर्टी स्प्लिट के साथ ही गाड़ी आती है, इस वजह से भाई अभी आर्मरेस्ट नहीं खुल रहा है यार। कोई नहीं, अब क्या कर सकते हैं, चल जाएगा भाई, ज़्यादा वो नहीं करेंगे। चलते हैं भाई फटाफट से बूट की तरफ, बात करते हैं इसके बूट स्पेस की। भाई पीछे की तरफ खोल लेते हैं भाई अगर इसका बूट, तो चार सौ तैंतीस यानी कि भाई फोर डबल थ्री, चार सौ तैंतीस लीटर का बूट स्पेस मिल जाता है। इतना कुछ बूट मिलता है। अब भाई आप कहोगे बूट में ये क्या पड़ा है, ये पड़ा है भाई इसका आगे का फ्रेम। क्या फ्रेम है भाई ये, हमारे जो भाई हैं यार इस क्रेटा के ओनर बड़े शौकीन है भाई। यहाँ पे अगर आपको दिखाऊं तो प्रॉपर भाई टच स्क्रीन आती है Hyundai की तरफ से, जो कि भाई एंड्रॉइड ऑटो, एप्पल कारप्ले सब कुछ सपोर्ट करती है। लेकिन भाई को भाई इसमें यूट्यूब और ये सब चीजें चलानी थी, तो भाई ने आफ्टर मार्केट यार इसमें एंड्रॉइड स्टीरियो लगवा रखा है और उसी का फ्रेम भाई ये पीछे अपने को पड़ा हुआ देखने को मिल जाता है। चार सौ तैंतीस लीटर का बूट स्पेस है, मोर देन सफिशिएंट है। बेस ट्यूब भी है भाई, थोड़े से भाई ने सिस्टम में मॉड्स करा रखे हैं साउंड क्वालिटी को इंप्रूव करने के लिए। उसके बाद भी अगर देखोगे तो अच्छा खासा स्पेस भाई मिल जाता है। देख लेते हैं इस तरफ तो भाई बूट लैंप अपने को देखने को मिलती है, हुक वगैरह देख लें तो बिल्कुल भाई यहाँ पे देखने को मिल जाता है। और भाई कंप्लीटली फ्लैट बूट है तो कोई भी दिक्कत नहीं होगी सामान निकालने या चढ़ाने में। आ जाते हैं भाई वापस से साइड प्रोफाइल की तरफ, बात करते हैं अगर भाई ग्राउंड क्लियरेंस की तो एक सौ नब्बे, वन नाइन्टी एम एम की ग्राउंड क्लियरेंस मिलती है। एक और चीज़ भाई जो दिखानी रह गई थी वो थे भाई इसका टायर। टायर क्या भाई अलॉय तो आपको दिखा दिया था, प्रोफाइल दिखानी रह गई थी। प्रोफाइल अगर देख लें तो भाई दो सौ पंद्रह साठ आर सत्रह सेम एज अल्कजार भाई, बिल्कुल अल्कजार और ये गाड़ियाँ यार एकदम ही सेम है क्रेटा और अल्कजार, तो कोई भी फर्क नहीं है।
इनफैक्ट भाई अगर बात करें ना इंजन की, इंजन तक सेम आ रहा है, रीट्यून भी नहीं करा भाई, पावर फिगर्स तक सेम है। एक बार फटाफट से आपको खोल के दिखाता हूँ इसका इंजन और बात करते हैं पावर फिगर्स की। खोल लिया भाई इसका इंजन में, इसका भी इंजन में भाई अच्छा खासा भारी है, कोई भी उसमें इशू नहीं है। प्रॉपर भाई इंसुलेशन दी हुई है, डीजल इंजन है, लेकिन भाई उसके बाद भी रिफाइनमेंट की इस गाड़ी में कोई भी कमी नहीं है। सीआरडीआई की बैजिंग के साथ आती है, जैसा मैंने बताया था भाई अल्कजार और इसमें कंप्लीटली सेम इंजन आ रहा है। 1.5 लीटर का फोर सिलेंडर इंजन है भाई जो आ रहा है इस गाड़ी में। 113 bhp और भाई 250 एनएम का टॉर्क ऑफर कर देता है। देख लेते हैं अगर वॉशर फ्लूइड डालने के ऑप्शन की बात तो भाई यहाँ मिल जाता है। एबीएस ईबीडी की यूनिट की बात करें तो भाई पीछे की तरफ दबी हुई अपने को देखने को मिलती है। और ये जो रेड कलर की वायर आ रही है भाई ये बेस ट्यूब की है, कोई भी बंदा कंफ्यूज मत होना ये किस चीज़ की आपने एक्सटर्नल वायर लगा दी भाई। बंद करते हैं भाई इसके बोनेट को। ये थी भाई पूरी अपनी गाड़ी Hyundai Creta SX model diesel में भाई। यहाँ तक आए हो, यहाँ तक video देखी है, thank you so much. ऐसी आते रहना, ऐसी वीडियोस लाता रहूँगा। Thank you भाइयों, बाय बाय।